Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके साथ aloo roll की recipe शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले आप इसके इंग्रेडिएंट नोट कर लीजिए। तो यहाँ पे डो के लिए मैंने लिया हुआ है ये मैदा एंड ये मैंने लिया हुआ है आटा और ये मैंने लिया हुआ है अजवाइन और ये मैंने बेकिंग पाउडर भी लिया हुआ है। तो चलिए सबसे पहले मैं दोनों फ्लावर को मिक्स कर लूँगी, जो कि है रिफाइंड फ्लावर और व्हीट फ्लावर। एंड अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ अजवाइन। तो बस इसमें थोड़ी सी जगह बनाकर आपको इसमें डाल देना। थोड़ा सा मोइन के लिए हम इसमें ऑयल डालेंगे एंड ये थोड़ा सा बेकिंग पाउडर मैं इसमें डाल रही हूँ ताकि जो हमारे रोल है वो बाहर से क्रिस्प एंड अंदर से सॉफ्ट बने। तो बस थोड़ा सा नमक डाल दीजिए अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एंड बस आपको अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए डो हमारा रेडी हो गया है। तो चलिए हम इसे अच्छे से थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर इसे नीट कर लेते हैं। तो ये देखिए डो हमारा बिल्कुल रेडी हो रहा है धीरे धीरे। बस पाँच से दस मिनट मुझे इसे और गूँथना है। तो बस कुछ इस तरीके से आप इसे अच्छे से गूँथ लें। तो ये देखिए और डो हमारा बन के रेडी है। तो चलिए इसे रेस्ट होने के लिए रख देते हैं। तो यहाँ पे मैंने आलू को ग्रेट करके लिया है। तो ये देखिए मसालों के लिए मैंने लिया ये खड़ी धनिया, ये कलौंजी, ये मेथी और ये सौंफ ली हुआ है मैंने। एंड मसालों मैंने लिया ये सब्जी मसाला, हींग और ये लाल हल्दी पाउडर, ये ज़ीरा, ये धनिया पाउडर एंड ये लाल मिर्च पाउडर। तो चलिए इसका मसाला रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मेरा ऑयल गर्म हो गया तो मैंने इसमें वो मसाले जो कि मैंने खड़े लिए हुए थे, जैसे खड़ी धनिया, ज़ीरा, सौंफ, कलौंजी और मेथी डाल दिया था। तो जैसे ये चटक गए थे अच्छे से तो मैंने इसमें ये हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर डाल दिया था तेल में। एंड ये सब्जी मसाला मैं डाल दे रही हूँ एंड इसे मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी ताकि मसाले अच्छे से पक जाए। एंड फिर जो आलू को मैंने ग्रेट करके रखा हुआ था वो मैं इसमें डाल दे रही हूँ। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से हमारी स्टफिंग बन के रेडी हो गई है। तो ये देखिए चलिए डो को हम अच्छे से डिवाइड कर लेते हैं छोटे छोटे पेड़ों के रूप में। तो बस इस तरीके से आपको इसे रोल आउट करना है। कुछ इस तरीके से आप इसे ऐसे रोल कर लें एंड then आपको इस आलू के स्टफिंग को आपको कुछ इस तरीके से बना लेना है। ये देखिए क्योंकि हम इसे स्टफ़ करने वाले हैं एंड मैंने आलू को इसीलिए ग्रेट किया था ताकि इसके जो स्टफिंग है वो बाहर ना निकले। एंड तो ये देखिए कुछ इस तरीके से आप इसे स्टफ़ कर दें। तो आप इसे कोई भी शेप दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे तीन से चार शेप ट्राई करने वाली हूँ। तो ये देखिए मैंने डो को थ्री फोर पार्ट्स में डिवाइड कर लिया एंड बस इस तरीके से मैं इसे रोल आउट कर दूँगी। तो ये देखिए आप चाहें तो इसे टॉफ़ी की शेप दे सकते हैं, आप कोई भी शेप से बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने कुछ इस तरीके से इसे कर लिया है। चलिए बाकी के भी रोल आउट कर लेते हैं।
तो ये देखिए कुछ इस तरीके से मैं इसे रोल आउट कर रही हूँ। एंड आप कोई भी सा भी शेप इसे दे सकते हैं। तो बस इस तरीके से आप बाकी के भी रेडी कर लें। तो चलिए मैं आपको एक नई डिज़ाइन बना के दिखाऊँगी। इसके बाद पहले मैं इसे फिनिश कर लूँ। एंड दूसरा तरीका इस तरीके से है, बस आपको ये सिंपली रोटी को रोल आउट करना है। एंड then आपको साइड से इसे इवन कर लेना है, बिल्कुल स्क्वायर शेप में। ये देखिए कुछ इस तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ। तो ये देखिए एक स्क्वायर शेप बन के रेडी हो गया है। अब मैं इसमें तीन शीट बनाऊँगी। इसमें तीन रोल बन के हमारा रेडी होगा। तो ये देखिए मैंने इसे कट कर लिया है। एंड ये स्टफिंग को आपको कुछ तरीके से आप स्टफिंग को रख दें। एंड then आपको इसे रोल आउट करना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो ये देखिए रोल बन के हमारा रेडी है। तो चलिए मैं बाकी के भी तैयार कर लेती हूँ। तो ये देखिए सारे रोल कुछ इस तरीके से बन के रेडी है। तो बाकी के बचे हुए रोल को भी मैं कुछ इस तरीके से रोल आउट कर दे रही हूँ ताकि इसका एक अच्छा सा शेप आ जाए। एंड बस ये हो चुके हैं। तो चलिए मैं फ्राई करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया था। एंड ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। तो अब मैं सारे रोल इसमें ऐसे डाल दूँगी कुछ इस तरीके से। तो ये देखिए सारे रोल को मैं डाल दे रही हूँ। ये अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। तो ये देखिए ये ये पकना शुरू हो गए हैं। तो आप इसे उलट पलट कर अच्छे से पका लीजिए चारों तरफ से। तो ये देखिए मैं इन्हें पलट रही हूँ। तो ये देखिए एकदम गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो गए हैं, जिस तरीके से हमें कलर चाहिए था। एंड देखिए देखने में भी कितने अच्छे लग रहे हैं। तो चलिए इसे थोड़ा सा और फ्राई करते हैं। तो ये देखिए हमारे aloo roll रेडी हैं। एकदम क्रिस्प लेयर जो कि हमें चाहिए थी वो इस पर आ गई है। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं एंड इसे प्लेट करके मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे बन के रेडी हुए थे ये। तो बाकी के भी मैं फ्राई कर रही हूँ। तो ये देखिए हमारे aloo roll बन के रेडी है। आपको ये recipe कैसे लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। एंड प्लीज़ प्लीज़ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.